क्या बात है वही है मतलब pro player के secret headshot setting जानने में बड़ी जुर जुरी होती है न कोई बात नहीं मेरे भाईयो सारी जुर जुरी मिटाएंगे इस वीडियो के इंदे में आपको कुछ ऐसे पिरो players के setting के वारे मैं बताने वाला हो जिससे वैसे आपके one table shot बहुत ही next level के लगने व भाई कुछ ऐसा ही हाल कर दो कि आप एनिमिस का ठीक है तो वीडियो को पुरा देख लेना है क्योंकि भाई से पिरो players के setting के बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंगर पिरो players में हमारे है राइस्टार भाहिया एमेटन भाहिया और भी से वरोथेस्ट यानि की मैं है या चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल वाले आइकों को और पर सिलेक्ट कर देना क्यूंकि मैं आपके लिए ऐसी धमा किदा टिप्स और ट्रिक्स वाले वीडियो थोड़ी से फणी अंदास में लेकि आता रहता हूं ठीक है तो सब्सक्राइब ज़रू से कर देना अभी लोगों को भी ऐसा लगता है कि या रेड और 2X और 4X सेंसिटिविटी को 100 रखने की वज़र से हमारी डेजर्ट इगल या फिर M87 ज्यादा रिकॉल करती है तो मैं आपको बता देता हूं इसा कुछ भी नहीं होता यह सब बखवास है ठीक है यहाँ पर मैं आपको एक और च सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर सकते हो इसको कैसे ओन करते हूं मैं आपको बता देता हूं पहले आपको अपने फोन के सेटिंग के अंदर चले जाना है उसके बाद आपको डेवलपर मोड को ऑन करना है बिल्ड नमबर पर चार्ज से पांच बार क्लिक करके ठीक है उसके आपको इंक्रीज करके बड़ा देना है चार सो साथ जी आगई से चार सो साथ आपको कर देना है यह बेस्ट डीपी आई सेटिंग रहता है वंटेप रिक लगाने के लिए अभी मैं आपको एक और चीज बता देता हूं डीपी आई को आप यूज कर सकते हो बड़े बड़ यूज करना है कि नहीं करना है वैसे मैं आपको पर्सनली बता देता हूं मैं डीपे को यूज करता मैं जनरल सेंसिटिविटी को हंडर रखके ही बहुत ही अच्छे खासे वंटेपर शोट लगा लेता हूं ठीक है तो भी कैसे सीथे ही आ आजाता है वारे इन गेम सैटिंग के अंदर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं एंपरिकरे में तो डिको यह आपको जादा सानपटी नहीं करने फूल कंट्रोल या प्रीशेशों सेंस को बिलकुल भी नहीं करना आको डीफॉल्ट पर रहने दिने थिक है उसके बात गई से बाहरे ही आजाती है हमारे ले 60 degree glow और एकदम बेजली की रफतार से डाल सकते हैं basically आपको left arrow button को always पर ही select करके रखना है उसके बाद guys यह बार यह आ जाते हैं हमारे quick weapon switch button की तो देखो मैं आपको बता देता हो अगर आप 3 finger या फिर 4 finger player हो तभी आप quick weapon switch button को on रखके खेल सकते हो यानि कि अगर आप 2 finger player हो जो की ज़्यादा तरबंदे होते हैं तो आपको quick weapon switch button को off ही रहने देना है ठीक है देखो एक quick weapon switch button को on करने से आपके custom HD के अंदर record button add हो जाता है जिसको use करके आप guns को आपस में आसानी से switch कर सकते हो लेकिन अगर आप two finger player हो तो आप इसका भरपूर फायदा नहीं उठा पाऊगे तो three finger और four finger वालो आप इसको आसानी से on कर सकते हो ठीक है quick reload तो कुछ काम का है नहीं हम सीधे यह आ जाते है हमारे quick sniping के बारे में तुम्हें आपको बता दीता हो hold fire to scope button पे ही क्लिक करके रखना है hold fire to scope button पे क्लिक करने की वज़े से जब भी आपके हाथ में sniper होगी तो आप fire button पे जैसे ही क्लिक करोगे तूरंथ ही आपका जो scope है वो automatically on हो जाएगा ठीक है या यानि कि आपको scope in वाले button पे अलग से क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगा उसके बाद में गैसे बार यह आ जाती है हमारे new button की जो की ग्रेनेड़ स्लोट या गैसे यह नया नया एड़ हुआ है free fire के setting के अंदर जो की अफसोस बहुत ही ज्यादा useless button है जिसका कोई काम नहीं है यहाँ पर आप देख सकतो double slot करते ही यहाँ पर मेरे पास आ गया है दो slot glue all button को रखने के लिए मतलब मतलब कुछ भी यार single slot में हमारा काम चल जाता है तो आपको single slot ही रहने दिन है और गैसे इसके बाद के जितने भी option है उससे आपकी गेम पले पर कोई इंपक्ट नहीं पढ़ने वाला है तो आप अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग लिए रख सकते हो और आटो पीकप को भी आप ओफ या फिर अन कर सकते हो ठीक है उसके बाद गैसे आज आते हैं हमारे ग्राफिक सेटिंग या फिक कहली जे डिस्प्ले सेटिंग पे तो दिखो मैं सबसे पहले आपको बता देता हो ग्राफिक से आप जो मर्जी चाहे रखो आपके वन टेपर सोट लगाने में कुछ भी फरक नहीं पढ़ने वाले ठीक है देना ठीक है देखो गई सेर फुल फोर में फ्रेम पर सेकेंड इसको हाई करने की वज़े से जो आपका गेम इना बाटरी स्मूज चलेगा ठीक है तो इसको हाई कर देना है और अगर आपके पास चार्ज बीरेम वाला डिवाइस ही तो आपको ग्राफिक्स को अल्टरा पर कर देना है उसके बाद अगेन आपको हाई एफपेस को हाई पर सीलेक कर देना है ठीक है तो बेजिकली कैसे डिस्प्ले सेटिंग के वज़े से आपका गेम इना बहुत ही ज्यादा स्मूज चले गया और जो आगे मैंने आपको सेटिंग बताए जिससे आपके वंटेवर्स झाल झाल झाल